दोस्तों, भारतीय टीम ने भले न्यूजीलैंड को पहले वनडे मुकाबले में हरा दिया हो, लेकिन टीम इंडिया हारते हारते इस मुकाबले को जीता है, क्योंकि टीम इंडिया के सभी गेंदबाज काफ़ी महंगे नजर आए और कोई भी रन रेट पर लगाम नहीं लगा पाए और सभी गेंदबाज कोई काफ़ी शानदार तरीके से पिटाई हुई। ऐसे में टीम इंडिया दूसरे वनडे मुकाबले के लिए काफ़ी शानदार तरीके से अपने प्लेइंग इलेवन बदलाव करने जा रहा है और इस मुकाबले को जीतकर टीम इंडिया सीरीज को अपने नाम करने उतरेगा। तो बताएंगे प्लेइंग इलेवन में कौन कौन से बड़े बदलाव होंगे, साथ ही मुकाबला कितनी देरी से शुरू होने वाला है, ऐसे में किन किन प्लेयर को मौका मिल सकता है और क्या टीम इंडिया यह बड़ा मुकाबला जीतकर सीरीज अपने नाम कर लेगा। तो सारे अपडेट बताएंगे, आप इस वीडियो को देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, दूसरे वनडे मुकाबले के लिए टीम इंडिया की बल्लेबाजी में तो नहीं, लेकिन गेंदबाजी में बड़े बदलाव होने वाले हैं। जहां टीम इंडिया गेंदबाजी में बड़े बदलाव के तौर पर urman malik को वापसी करा सकती है, क्योंकि urman malik पहले वनडे मुकाबले से बाहर थे। ऐसे में दूसरे वनडे मुकाबले में इनकी वापसी लगभग तय है। साथ में यूजी चहल को भी एक बार फिर से प्लेइंग इलेवन में शामिल कर सकती है। ऐसे में टीम इंडिया ये दो बड़े बदलाव के साथ उतर सकती है। दोस्तों, भारतीय टीम यह बड़ा मुकाबला जीतकर सीरीज को अपने नाम करने के लिए उतरेगा। भारत और न्यूजीलैंड के बीच दूसरा वनडे मुकाबला रायपुर में 21 जनवरी दोपहर एक बजे तीस मिनट पर शुरू हो जाएगा, जहां पर टीम इंडिया यही चाहेगा कि इस मुकाबले को जीतकर सीरीज को अपने नाम कर ले और लगातार 2023 में तीसरी सीरीज जीतकर एक नया रिकॉर्ड बना दे। दोस्तों, आपको क्या लगता है टीम इंडिया बड़ा मुकाबला जीत पाएगी नहीं जीत पाएगी? comment सेक्शन में जरूर बताएं और क्रिकेट से जुड़ी ऐसी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें ताकि सारे अपडेट आप लोगों को मिलते रहे।